नमस्ते, कैसे आप सब लोग? आज की जो सक्सेस स्टोरी है ना, वो स्कैरी सक्सेस स्टोरी है। आप डर जाना वो सक्सेस स्टोरी सुन के। हाँ डरावनी सक्सेस स्टोरी। ओके चलो देखते हैं। हेलो दीदी, मेरा बहुत मज़ाक उड़ाया जाएगा। मेरा आपके हर दूसरे वीडियो में कमेंट होता है, इसलिए बहुत सारे लोगों को मेरा नाम पता होगा, इसलिए मैं अपना नाम शेयर नहीं करना चाहती हूँ जिससे कि सब लोग मेरा मजाक उड़ाएँ। मैं अपनी बस सक्सेस स्टोरी आपके साथ शेयर करना चाहती हूँ। मैंने Bhoot Manifest किया, देखा, मैं कहा था ना डरावनी है। <laughs> लेकिन इन्होंने अपना नाम छुपा दिया। इन्होंने कहा ना, मेरे बहुत सारे कमेंट्स होते हैं और कोई बने कोई पहचान जाएगा, बेटा तुम्हारी बात है, पहचानना नहीं है ना, गैस भी नहीं करना, नाम छुपाना चाहते हो, शर्म आ रही है, Bhoot Manifest किया, ऐसे आसान बात है। ओके <laughs> चलो देखते हैं। हम भी आपका मजाक उड़ा रहे हैं, ऐसी चीजें नहीं मैनिफेस्ट करनी चाहिए। चलिए देखते हैं कि कैसे मैनिफेस्ट किया इन्होंने। इन्होंने लिखा है, मैं एक रात पहले ही भूत के कुछ वीडियोस देख रही थी और मुझे भूत के वीडियोस देखना बहुत मज़ा आता है और मैं वो देखते देखते ही सो गई। और मेरे मन में सोने के पहले एक ख्याल आया था कि कैसा हो अगर मेरे घर में ही मुझे भूत दिखाई दे जाए तो। और बस इस तरह से मेरा टाइम निकल गया और मुझे ध्यान भी नहीं रहा कि मैंने ऐसा कुछ सोचा था। दिन के अपने सारे काम वगैरह मैं करती रही। मैं अपने एक क्लासेस में जाती हूँ, वो मैं क्लासेस लेती हूँ बच्चों की, वहाँ जा कर के मैंने क्लासेस ली और वो सब करके मैं जब शाम को वापस आ रही थी तो मैंने देखा कि मेरे घर में पूरा अंधेरा है और कोई भी लाइट नहीं जल रही है। नॉर्मली ऐसा शाम के टाइम पर मेरे घर में नहीं होता है, बाहर दीपक दिखाया होता है और लाइट्स मेरे घर में जल रही होती हैं, क्योंकि मेरी मम्मी कभी भी शाम को घर के अंदर अंधेरा नहीं रहने देती हैं। अब हुआ क्या, जैसे ही मैं घर के अंदर एंटर हुई तो मैं क्या देखती हूँ कि एक वाइट कलर की पूरी चादर में कोई मेरी तरफ आगे को बढ़ रहा है। मेरे गेट पे ही इतनी ज़ोर से जान निकल गई और ये तब हुआ जब गेट मैंने अंदर से बंद कर लिया और मैं लाइट ऑन करने के लिए प्लग की तरफ बढ़ी। मेरे घर में चाहे कोई भी बाहर जाए, सबके पास में इंटरलॉक की चाबी होती है, तो बस मैंने वही खोल करके अपना घर का गेट ओपन किया और मेरे घर का गेट एक लकड़ी का बड़ा सा दरवाज़ा है, उसके अंदर एक बड़ी सी चाबी को घुमाना पड़ता है और वो चाबी मेरे घर के हर एक मेंबर के बैग में होती है, चाहे हम घर पर हों या ना हों, कोई भी घर में आ सकता है। तो बस मैंने चाबी घुमाई और उसके बाद में मैं अंदर गई। जैसे कि अपने घर का सबको ही आइडिया होता है कि कहाँ पर प्लग है तो मैं वहाँ की तरफ़ आगे बढ़ी और स्विच बोर्ड की तरफ़ बढ़ते ही मैंने जैसे ही लाइट की तरफ़ हाथ बढ़ाया तो एक वाइट कलर के जैसे कि चादर में लिपटा हुई कोई परछाई सी मेरे ऊपर आई और मेरी जान निकल गई। मैं दरवाजे के पास जा कर के ऐसे खड़ी हो गई जैसे कि मैंने रियल में भूत देख लिया हो। इतनी ही देर में सारी लाइट्स जल गई तो पता चला कि मुझे सरप्राइज़ दिया जाना है और इसके बाद में सारे घर की लाइट्स जल गई, बाहर लड़ियाँ लगी हुई थी वो भी जल गई। हुआ क्या था कि मैं इसके पहले पास हुई थी और मेरे पास होने का सेलिब्रेशन नहीं हो पाया था, तो वो सेलिब्रेशन भी था और इत्तेफाक से जब ये सेलिब्रेशन होना था उस बीच में मेरे एक कज़न ब्रदर का बर्थडे भी था और मेरा भाई बाहर से भी आया था और मेरी एक बुआ जी का लड़का जो कि बाहर बहुत ज़्यादा बुरी कंडीशन में फंस गया था, वो भी वहाँ से निकल कर के आया था। तो हम सब लोग उसके आने का वेट कर रहे थे और वही आया, उसी ने ये सब कुछ सरप्राइज़ प्लान किया। उसे तो पता भी नहीं कि मैं भूत के वीडियोस देखने में इतना मज़ा लेती हूँ। उसी ने ये सारी चीज़ प्लान की कि अभी घर में अगर कोई नहीं है, वो सिर्फ मैं हूँ और मेरे आते ही वो लोग मेरे साथ प्रैंक करेंगे। वही था उस वाइट कलर की चादर पे। मैंने उसके बाद उसको चप्पल से बहुत मारा और मैंने झाड़ू के पीछे वाले हिस्से से भी उसे बहुत मारा। मेरा दिल किया कि मैं उसे जान से मार दूँ क्योंकि मैं इतना ज़्यादा डर गई थी। लेकिन उसके बाद में हम सब लोगों ने बहुत इन्जॉय किया और मैंने बहुत मज़े किए। और तब से मैंने सोचा, अरे मैं ज़िंदगी में कभी ऐसा नहीं सोचूंगी कि मैं अगर अपने घर पर ही भूत देखूं तो मुझे कैसा लगेगा। मैंने एक रात पहले ही जस्ट ऐसे ही ये वाली बात सोची थी। इसके पहले पता नहीं कितने सालों से मैं भूत के वीडियोस, भूत की फ़िल्में देखना पसंद करती रही हूँ, कभी ऐसा नहीं हुआ। लेकिन हाँ, मैंने ऐसा भी कभी नहीं सोचा था कि कैसा लगेगा अगर मैं अपने ही घर में भूत देखूँ तो। डर मुझे पहले भी कभी-कभी भूत के फ़िल्मों से लगा है, लेकिन मैं उसके बाद मज़े लेने के लिए वो देखती हूँ। लेकिन मैंने ऐसा थॉट बहुत ज़्यादा क्लैरिटी के साथ में बना लिया था कि कैसा लगेगा कि अगर मेरे घर में भूत हो और वो मुझे मेरे ही घर में दिख जाए। और देखिए मुझे मेरे ही घर में भूत दिख गया। यह अलग बात है कि वो प्रैंक था और उसके बाद में हम सब लोगों ने बहुत मस्ती की। आपको ये कहानी बड़ी फ़नी सी लगेगी, लेकिन सच्ची में उस टाइम पे मेरी जान निकल गई थी और मैंने नकली भूत को मैनिफेस्ट कर लिया था। Thank you.
फनी थी, अलग थी, इसलिए मैंने सोचा आप लोगों के साथ में ये सक्सेस स्टोरी शेयर कर देती हूँ, क्योंकि किसी ने भी Bhoot Manifest अभी तक नहीं किया भाई मेरी कहानियों में, ठीक है? तो वो देखिए, इसमें आप अच्छी चीज़ें लगा लीजिए। <laughs> रात को सोने के पहले आप जो भी देख रहे हैं, फील कर रहे हैं, तो कोशिश कीजिए वैसा देखिए जैसा आप मैनिफेस्ट करना चाहते हैं। फील कीजिए कि वैसा आपके साथ हो जाए तो कैसा लगेगा आपको। तो तो बस, हालांकि इनकी कहानी अच्छी थी, मज़ा आया, फनी थी, लेकिन इससे हमें ये भी सीख मिलती है कि रात को सोने के पहले हमें क्या देखना चाहिए और किस थॉट को लेकर के बहुत ज़्यादा क्लियर होना चाहिए और कौन सी वाली थॉट के ऊपर कब आपका मैनिफेस्टेशन कंप्लीट हो जाए आपको नहीं पता चलता है। इसलिए बी, बी क्लियर कि आप क्या चाहते हैं अपनी लाइफ में, और स्पेशली रात को सोने के पहले। तो मैं कहूँगी ठीक है, आप हॉरर देखना पसंद करते हैं, आपको मज़ा आता है, आप इंजॉय करते हैं, आप नहीं डरते हैं उन चीज़ों को देख करके, ठीक है, लेकिन थोड़ा टाइम देखिए कि आप कौन से टाइम पर देख रहे हैं। देखना भी है तो देखिए, मज़े लेने के लिए मुझे कोई भी चीज़ बुरी नहीं लगती है, लेकिन उस चीज़ के साथ एकदम जुड़ जाना, फीलिंग्स को जोड़ देना और फिर मैनिफेस्ट कर लेना, हाँ थोड़ा स्कैरी हो सकता है और हुआ भी होगा ऑब्वियसली, किसी के साथ अचानक सडनली ऐसे हो जाए तो डर तो लग ही जाएगा। खैर, तो इससे हमें मैसेज भी मिल रहा है, सीख भी मिल रही है कि हम इसी तरीके से सही चीज़ को भी मैनिफेस्ट कर सकते हैं क्लैरिटी के साथ, है ना। अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार, ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार। I love you all, Tata.